नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का हमारी क्लास में। आज हम बात करने वाले हैं आने वाली भर्ती परीक्षाएं, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होने वाले हैं और उनमें जो भी इंग्लिश लैंग्वेज के जो क्वेश्चन आने वाले हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। मैं आपको आज एक बहुत अच्छा पॉइंट बताने वाला हूं। आज जो पढ़ने जा रहे हैं हम, उसके अंदर हमारे पूरे इंग्लिश ग्रामर के लगभग ये कह सकते हैं कि लगभग जो है टॉपिक को जो है वो टच करता है ये टॉपिक। अगर आज की बातें अगर आपके समझ में आ जाती है, आज वाली बातें आज अगर समझ जाओ, वो पढ़ने का तरीका समझ जाओ, तो आप बहुत सारे टॉपिक्स में आसान जो है वो आसानी फील करोगे, इजी जो है वो हो जाओगे, इजी वे में पढ़ना सीख जाओगे उसको। तो आप ध्यान से समझें कि LDC एग्जाम है, चाहे cet एग्जाम है, चाहे महिला पर्यवेक्षक है, चाहे किसी भी प्रकार के जनरल इंग्लिश वाले एग्जाम जहां पर क्वेश्चन आते हैं, उन क्वेश्चन को सोल्व करने के तरीके क्या है, एक शुरुआत अच्छी होनी चाहिए। हम LDC की क्लासेस के दौरान पहले से चार या पांच क्लासेस में सारे ग्रामर का सार समझा देते हैं, उसके बाद क्लासेस शुरू करते हैं जिनसे विद्यार्थियों को बड़ा फायदा मिलता है। उन चार या पांच क्लासेस का हर एक क्लास में जिक्र आता है, हर एक क्लास में उससे रिलेटेड बातें होती है। ठीक है, सपोज करें कि मैंने एक वर्ड बोला नॉन फाइनाइट वर्ब्स, आप सोचोगे ये पता नहीं क्या है, लेकिन हमने पहले, छोटी सी बात है, पहले अगर बता दिया है और हर एक टॉपिक में नॉन फाइनाइट वर्ब्स का जिक्र होता है तो आप हर बार कंफ्यूज नहीं होगे। तो शुरुआत हमेशा बेसिक से करिए, शुरुआत हमेशा बेसिक से होनी चाहिए। अगर जनरल इंग्लिश पढ़ रहे हो और बेसिक की कुछ एक क्लासेज आपने ले ली है तो आप अच्छा कर जाओगे, there is no any problem, है ना। तो ध्यान से पढ़ना आज वाले क्लास। आने वाले जो भी एग्जाम है उनके लिए हमारी क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ईजी वे में with MCQs, with previous year question paper हम टॉपिक को पढ़ाते हैं। ठीक है, उसके बाद में आपके जो है सफलता के चांसेस काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। मैं आज ये नहीं बता रहा आपको कि सिलेबस में ये ये चीज़ें हैं, इस तरह से देखो, नहीं, ऐसा नहीं, आपको अच्छे से पता है सिलेबस में क्या है। बस मैं ये बताऊंगा कि what which are the techniques, कौन कौन सी टेक्निक्स है और कितना उनको ध्यान देना है, किस तरह से किसी टॉपिक को पढ़ना है। शुरू करते हैं एक ऐसा टॉपिक जो पूरे सिलेबस को प्रभावित करता है, बड़ा सामान्य सा है। मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि VERB की फॉर्म कितनी होती है, एक मिनट के लिए वीडियो रोककर आप जो है सोचे, विचार करें VERB की FORMS कितनी होती है, उनके नाम क्या होते हैं, वाक्य में कैसे पहचान होती है, ये तीन बात बता दीजिए आप। अंग्रेजी अगर पढ़ोगे, इंग्लिश अगर पढ़ोगे तो सेंटेंस के माध्यम से पढ़ी जाएगी। सेंटेंस में VERB को कैसे पहचानोगे, ठीक है, पहचान लिया तो आधे क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे, आधा जो है वो क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, आपको दिक्कत नहीं आएगी। पहचान देखते कैसे करते हैं, मैं बताऊं आपको, जो हमने यहां पर लिखा है VERB FORMS जो लिखा है, इसको आप अच्छे से देखें, ठीक है, और इसको अच्छे से पढ़ने के बाद आप ये जानेंगे, ठीक है, कि हमने क्या पढ़ना चाहिए था और हमने शुरू कैसे किया। देखिए VERB FORMS की बात करें तो VERB की फॉर्म को पांच भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है वी जीरो यानी VERB की जीरो फॉर्म, इसे कहते हैं बेस फॉर्म। क्या कहते हैं? बेस फॉर्म कहते हैं। इसके अलग-अलग नाम है, मैं नाम बता देता हूं आपको। VERB की जीरो फॉर्म, बेस फॉर्म और बेयर इन्फिनेटिव, तीन है। अच्छा, इनके पहले कभी कई बार जो हो टू लग जाता है ना, तो ये बन जाता है सिंपल इन्फिनेटिव। बिना टू के ये क्या है? बेयर इन्फिनेटिव है या फिर बेस फॉर्म है। लेकिन जैसे ही टू लगेगा वो क्या बन जाएगा, ठीक है, है ना, सिंपल इन्फिनेटिव। तो पहली VERB की जीरो फॉर्म होती है, है ना। बी VERB की जीरो फॉर्म है, ठीक है, is M R first form है। अब हमें क्या मिलता है? फर्स्ट फॉर्म ये होती है, जीरो फॉर्म का पता ही नहीं है। वाक्य में बी आ जाता है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, बी कहां से आ गया भाई, ठीक है। सेकंड फॉर्म होती है वोज वर बीन और बीइंग, हमेशा ध्यान में रखें। दूसरा VERB की फर्स्ट फॉर्म। अब ये VERB की फर्स्ट फॉर्म तो हम बोलते हैं, इसका ग्रामेटिकल नेम क्या है, ग्रामर में इसको क्या कहते हैं, इसे कहते हैं प्रेजेंट टेंस। क्या कहते हैं? प्रेजेंट टेंस। मैं ये नाम लिख रहा हूं। VERB की सेकंड फॉर्म हम हमेशा बोलते आते हैं, लेकिन बताइए इसका ग्रामेटिकल नेम क्या है? पास्ट टेंस। क्या नाम है? पास्ट टेंस। इसका नाम हो जाएगा पास्ट टेंस। यानी VERB की फर्स्ट फॉर्म जो होती है वो प्रेजेंट टेंस होती है, VERB की सेकंड फॉर्म होती है वो पास्ट टेंस होती है। उसी तरह से VERB की थर्ड फॉर्म को फ्यूचर टेंस नहीं कहेंगे, इसे कहते हैं पास्ट पार्टिसिपल। क्या कहते हैं? पास्ट पार्टिसिपल। मैं नाम नहीं लिख रहा, मैं बोल रहा हूं, लिख लेना आप, ठीक है। VERB की आईएनजी फॉर्म जो होती है, जिसको आप <laughs> विंग फॉर्म कह देते हो, व्हाट एवर यू स्पीक, ये है प्रेजेंट पार्टिसिपल। क्या है? प्रेजेंट पार्टिसिपल। हमेशा ध्यान में रखें, जो मैंने यहाँ पे टेबल बनाई है वो हेल्पिंग VERB और मेन VERB से मिलके बनाई है। वाक्य में अगर आप देखो तो ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है यानी is M R was were, पांच तो ये, हैज have had तीन ये, और do does did, है ना, ये ये जो होती है इनको हेल्पिंग VERB की संज्ञा दी गई है। ये प्राइमरी ऑक्सिलरीज होती है, प्राइमरी। और सेकेंडरी ऑक्सिलरी कुछ नहीं होता, मॉडल ऑक्सिलरीज होती है। आपको जो है वो तेरह मॉडल्स पढ़ने हैं, तेरह मॉडल्स ध्यान में रखने हैं, ठीक है। कौन से होते हैं आप लिख लेना, will, would, shall, should, can, could, may, might, अकेला मस्ट आ जाएगा। फिर दो टू वाले यूज्ड टू और ओट टू, दो नोट वाले नीड नोट और डेयर नोट। देखिए जरा समझे, ये इतनी हेल्पिंग VERB, तेरह, वो टोटल चौबीस हेल्पिंग VERB हो गई, ठीक है, ग्यारह और तेरह, चौबीस हेल्पिंग VERB हो गई। अब देखिए सभी VERB की फॉर्म्स हमने देख ली। नाम कितनी बार आया टेंस? दो बार, प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस। फ्यूचर टेंस नाम ही नहीं आया। इसी आधार पे कुछ अध्यापक गुरुजी गुरुजन बताते हैं कि गुरुजी टेंस दो प्रकार के होते हैं, फ्यूचर टेंस नहीं होता। वो इस आधार पे होता है। आपको जवाब अगर देना पड़े कि फ्यूचर टेंस क्यों नहीं मानता, तो आप क्यों नहीं मानते फ्यूचर को, तो आप ये बोलो कि VERB की जब फॉर्म डिसाइड की जाती है वहां पे दो नाम है, प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस। फ्यूचर टेंस की कोई भी VERB की फॉर्म नहीं बताएगी, इसलिए वो नहीं होता।
अच्छा, ख्याल रखें, हमारा जो पेपर होता है, हमारे जो बोर्ड जो है एग्जाम लेते हैं, उनमें फ्यूचर टेंस बोलना पड़ेगा अपने को, कोई इलाज नहीं है। देखिए जरा, बी VERB की जीरो फॉर्म होती है, इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है इज एम आर, सेकंड होती है वोज वर, फिर बीन और फिर बीइंग, हो गया। इसी तरह से मैंने हैव और हैव की फॉर्म होती है कौन कौन सी, हैज है फर्स्ट फॉर्म, हैड, हैड और हैविंग। उसी तरह से डू डज की होती है, डू की होती है, do does first form, did, done और डूइंग, हो गया। अब जो ये मैंने कॉल लिखा है वो मैं लिखा, लिखना नहीं था, यहां भी कर सकता था, लेकिन मैंने लिखा है। इसी तरह से दुनिया में जितनी किताब में जितनी VERB है वो सारी यहां लिख दो, जैसे speak, speak, speaks, spoke, spoken, speaking, ठीक है, प्ले, प्ले, प्लेज, ठीक है, फिर क्या आएगा, प्लेड, प्लेड और प्लेइंग। सारी की सारी VERB इस टेबल में जो है आप एडजस्ट कर सकते हो, इन पांच फॉर्म में एडजस्ट कर सकते हो। ये ज्ञान आप समझ में आया आपके। दूसरी बात, अगर मैं अभी आपसे पूछूं, अभी मैं आपसे पूछूं कि दिए गए वाक्य में, किसी भी वाक्य में अगर आपको टेंस पहचानना है तो इसी आधार पे पहचानेंगे। देखिए, दो ही टेंस पहचानिए शुरुआत में, शुरुआत में दो ही टेंस पहचानिए आप। जैसे ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये इसे कहते हैं प्रेजेंट टेंस, यानी जहां इज एम आर आए, जहां हैज हैव आए, जहां डू डज आए, जहां कॉल या कॉल्स आए, यानी स्पीक और स्पीक्स आए, प्ले और प्लेज आए, राइट और राइट्स आए, है ना, लर्न और लर्न्स आए, इस तरह के सारे वर्ड आए, वो प्रेजेंट टेंस होता है। ये होते हैं पास्ट टेंस, ठीक है। वोज वर आए तो पास्ट टेंस, पास्ट टेंस है, हैड आए तो पास्ट टेंस है, डिड आए तो पास्ट टेंस है, और कोल्ड आए तो पास्ट टेंस है, स्पोक आए तो पास्ट टेंस है, रोट आए तो पास्ट टेंस है, प्लेड आए तो पास्ट टेंस है। दूसरी बात क्लियर हुई। तीसरी बात, कई बार जो क्या है, किसी वक्त मैं सारे पॉइंट बता रहा हूं आपको, याद कर लेना, रट लेना, पूरा देखो वीडियो, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, जुड़िए क्लासेस से, और आप जो है डिटेल में क्लासेस देखेंगे आप बहुत अच्छा फील करोगे। इवन एक किताब तो पढ़ने लग ही जाओगे आप। तो बार बार मैं टेस्ट सीरीज भी शुरू करने जा रहा हूँ जनरल इंग्लिश ग्रामर की, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अब कई बार ये दिक्कत आती है कि सर ये हेड और ये हेड एक जैसा है, हमें पता कैसे चलेगा VERB की सेकंड फॉर्म कौन सी और फर्स्ट फॉर्म कौन सी है। देखो भाई, फर्स्ट फॉर्म और सेकंड फॉर्म तो आपको अलग अलग होगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड और थर्ड में कई बार दिक्कत आती है, जैसे कोल्ड कोल्ड और कोल्ड में आ गया, हेड और हेड में आ गया, प्लेड और प्लेड में आ गया, सेलेक्टेड और सेलेक्टेड में आ गया, है ना, इनमें आता है। तो इनमें ध्यान में रखें, VERB की third form helping verb plus में VERB की थर्ड फॉर्म होगा। अगर हेड के पहले कोई हेल्पिंग VERB है थर्ड होगी, अगर नहीं है तो वो सेकंड होगी। समझ में आया बात, समझ में आई कहानी, ठीक है। दूसरी बात, ये VERB और ये VERB में क्या फर्क है, ये हैव और इस हैव में क्या फर्क है, ये डू और इस डू में क्या फर्क है। मैं पूरी बात क्लियर करके आगे वाले पेज पे लेके जाऊंगा आपको। भी VERB की जीरो फॉर्म जैसे डू है, जैसे हैव है, और VERB की फर्स्ट फॉर्म जैसे हैव प्लूरल है, डू प्लूरल है और कॉल प्लूरल, इनमें क्या फर्क है, ध्यान से सुने। ये विद हेल्पिंग VERB आएंगे और ये विदाउट हेल्पिंग VERB आएंगे, याद रख लेना बस, इतनी बातें याद है। उसके बाद मैं दो तीन बातें और बता देता हूं। मॉडल के बाद में हमेशा VERB की जीरो फॉर्म आएगी, पहला पॉइंट। अगर तेरह मॉडल्स में से कुछ भी आया है तो उसके बाद में VERB की जीरो फॉर्म लगानी है, एक बात क्लियर हुई। दूसरी बात, बी VERB है, कौन सी VERB है? बी, यानी बी कौन सी? Be, is, am, are, was, were, be, being, been, ठीक है। यानी ये आठ शब्द जो है इनके प्लस में क्या आ सकता है? इनके प्लस में या तो VERB की आईएनजी आएगा, ठीक है, या VERB की थर्ड फॉर्म आएगा, दो ही संभावनाएं हो सकती है, ठीक है। तीसरा बच गया हैव, तीसरा बच गया हैव, हैज, हैव, हैड, इनके प्लस में से हमेशा क्या आएगा? VERB की थर्ड फॉर्म ही आएगी और कुछ भी नहीं आएगा। ये तीन रूल ये याद कर लो, ठीक है। अब जीवन पूरे इंग्लिश ग्रामर की कोई भी किताब ले लो, चाहे कोई आप नोवेल उठा लीजिए, कुछ भी उठा लीजिए, आप इनसे बाहर बात नहीं पाएंगे, ठीक है। VERB होगी तो यहां से होगी, जैसे मैंने कहा टीच VERB है तो teach, teach, teaches, taught, taught और टीचिंग, इसमें एडजस्ट कर सकते हो आप। इसलिए मैंने सारी तो लिख ही नहीं पा लिख ही नहीं पाऊंगा, it is not possible to write each and every verb. हर एक VERB को लिखना तो पॉसिबल है ही नहीं, तो मैं नहीं लिख पाऊंगा। मैं आपको बता सकता हूं ये चीजें, आप इसके आधार पे कर सकते हो। देखो अब ये वाला प्रेजेंट टेंस है, ये वाला पास्ट टेंस है, ठीक है। जहां जहां मैंने थोड़ी देर पहले पहले बोला था फाइनाइट नॉन फाइनाइट, मैं आपको बता रहा हूं जहां टेंस बताया जा रहा है वो फाइनाइट VERB है। कौन सी है? फाइनाइट। और VERB की जीरो फॉर्म, VERB की थर्ड फॉर्म और VERB की आईएनजी फॉर्म, ये होती है नॉन फाइनाइट VERB. ये क्या होती है? नॉन फाइनाइट। लिख लो ये सारी बातें, पूरे इंग्लिश ग्रामर में काम आने वाली है। अब उठाइए कोई भी सेंटेंस, एक बात और रह गई, जो VERB टेंस बताएगी वही फाइनाइट होगी, और एक वाक्य में, एक क्लोज में एक ही फाइनाइट होगी, बाकी सारी नॉन फाइनाइट। जो ज्ञान हमने स्थायी किया है, जो ज्ञान हमने यहां पढ़ा है, वो ज्ञान आगे स्थायी करते हैं, चेक करते हैं कि क्या है कि नहीं। कोई भी सेंटेंस आप मुझे कमेंट्स में लिख के भेज देना, कोई भी सेंटेंस, सर इसमें फाइनाइट नॉन फाइनाइट यार VERB को एक्सप्लेन कर दो सर, मैं आपको बता दूंगा। देखिए पहला है वी कॉल, VERB को अंडरलाइन करो सबसे पहले। कॉल VERB है यहाँ पे, वोज स्पीकिंग VERB है यहाँ पे, एक तो आ गया कॉल VERB, एक आ गया वो स्पीकिंग, एक आ गया हैड बीन प्लेड, एक आ गया विल हैव बीन टीचिंग, एक आ गया will have been being cut. ये लो बहुत बड़ी VERB आई है भाई।
अब मैं सारी बात बताता हूं। सबसे पहले पहचानिए टेंस। पहली VERB टेंस बताएगी, अगर एक है तो वही बताएगी, अगर नहीं है तो पहली VERB टेंस बताएगी। यहां पर लिखा है कॉल, क्या लिखा है? कॉल। कॉल VERB जो लिखा है, अब इसमें कौन सी है? कॉल ये वाली है या ये वाली है? मैंने क्या बताया था, यहां पर क्या है, या तो टू पहले लगेगा या हेल्पिंग VERB लगेगी। अब इससे पहले हेल्पिंग VERB है क्या? नहीं है। अगर हेल्पिंग VERB नहीं है तो ये टेंस बताने वाली VERB है, VERB की फर्स्ट फॉर्म है ये। और VERB की फर्स्ट फॉर्म कौन सी वाली है? ठीक है, ये वाली कॉल है, ये ये वाली कॉल नहीं है। ये क्यों नहीं है? क्योंकि हेल्पिंग VERB ही नहीं है भैया। ये वाली है, ये वाली VERB है। इस वाली VERB का नाम क्या है? Present tense. तो बताइए जरा, इस वाक्य का टेंस कौन सा है? Present tense. कौन सा है? प्रेजेंट टेंस है। क्लियर हुई? ये सिंपल है, कंटिन्यूअस है, परफेक्ट है, ये सारी बात की बात है, छोड़ो इसको एक बार। अभी थोड़ा थोड़ा करिए ना सारो। आप कई बार क्या है, बहुत ज्यादा हो है ना, कहते हैं ना हमने बहुत ज्यादा अति भी हर चीज की माड़ी होती है, तो एक बार में सारी क्लास थोड़ी डेवलप करोगे। ठीक है, मैं बागड़ी में कोई कहावत कहावत बोलने वाला था, फिर मैंने सोचा किसी को समझ में आएगी किसी को नहीं आएगी। दूसरा VERB क्या, ही वो स्पीकिंग इंग्लिश, वोज आ गया, स्पीकिंग आ गया। अब पहले तो इन VERB को पहचानिए, एक तो है वोज और एक है स्पीकिंग। तो मैंने जो VERB में लिखा है वो वोज तो मैंने यहां लिख रखा है, ठीक है, और स्पीकिंग मैंने यहां लिख रखा है, आईएनजी वाली VERB आ गई। तो बताइए वोज VERB टेंस बताती है? हाँ जी बताती है। कौन सा टेंस है? पास्ट टेंस है जी, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, स्पीकिंग में क्या है? टेंस बताती है? नहीं बताती। मैंने कहा ये तीन VERB नॉन फाइनाइट और ये दो VERB क्या? फाइनाइट। ठीक है, फाइनाइट VERB जो टेंस बताए, बस इतना याद रखो। कई बार नाम बड़े होते हैं, काम छोटे होते हैं। टेंस 25 दिन लगते हैं कई बार, अगर डिटेल से 30 दिन लगते हैं, एक महीना लगता है एक टॉपिक में। ठीक है, टेंस नाम बहुत सुना हुआ है लेकिन टाइम बहुत लगता है। फाइनाइट नॉन फाइनाइट एक पॉइंट में क्लियर है, जो VERB टेंस बताए वो फाइनाइट, जो नहीं बताए वो नॉन फाइनाइट। अभी के लिए इतना याद रखो, एक एक्सेप्शन है इसमें, बाद में बताऊंगा। दूसरी बात, ऐसे कह दो भी यहां और यहां लिखने लिखी जाने वाली सारी VERB फाइनाइट होती है, बाकी तीनों नॉन फाइनाइट होती है। तो दिए गए वाक्य में वोज एंड स्पीकिंग की अगर बात की जाए तो वोज जो है वो पास्ट टेंस को बता रहा है। टेंस कौन सा है? पास्ट का है। हो गया क्लियर? ठीक है, football had been played, verb है हैड बीन और प्लेड। ठीक है, तो हैड कहां लिखा है गुरुजन? यहां लिखा है हैड, ये रहा, यहां भी है और यहां भी है। अब ये क्या हो सकता है? या तो पास्ट पार्टिसिपल हो सकता है या पास्ट टेंस हो सकता है। कौन सा है? मैंने कहा था कि इस हेड से पहले क्या आएगी? हेल्पिंग VERB, तो तो है थर्ड। अगर इससे पहले हेल्पिंग VERB नहीं है तो क्या है? सेकंड फॉर्म है और पास्ट टेंस है। देखो जरा, देखो जरा इसको, हेड के पहले कोई हेल्पिंग VERB आई है? नहीं आई ना, मॉडल है। जो 24 नाम गिनाए थे उनमें से है क्या? नहीं आई। तो ये क्या है? VERB की सेकंड फॉर्म है। सेकंड फॉर्म है तो ये पास्ट टेंस है इसका। कौन सा टेंस है? पास्ट। फिर देखिए, Will have been teaching, will have been teaching में विल आ गया। अच्छा सुनो, मान लो ये फ्यूचर है, मान लो ये क्या है, फ्यूचर है। टेंस नहीं बोलता मैं, फ्यूचर है ये, क्या है, फ्यूचर है। यहाँ भी विल आ गया, क्या हो गया, फ्यूचर। मैं टेंस नहीं बोलता, फ्यूचर है। पहचान में आई। अब सारों में फाइनाइट किसमें, इसमें कॉल फाइनाइट, इसमें वोज फाइनाइट, इसमें हेड फाइनाइट, इसमें विल फाइनाइट, इसमें विल फाइनाइट. ये तो है फाइनाइट, बाकी जो बची है इसमें कोई है ही नहीं नॉन फाइनाइट। इसमें ये एक नॉन फाइनाइट है, इसमें दो नॉन फाइनाइट है, इसमें तीन नॉन फाइनाइट है, इसमें चार नॉन फाइनाइट है। कितनी हो गई, आसान हो गया कि नहीं हो गया? हो गया। अब देखते हैं, मैंने आपको बताया था कि कोई भी VERB होगी, कितनी बड़ी VERB खींच लो चाहे, इनमें आएगी, अदरवाइज VERB है ही नहीं, अदरवाइज VERB है ही नहीं, इनमें आएगी। देखो मॉडल के बाद में we zero आता है, मॉडल के बाद में क्या आता है, we zero. Model एक तो ये रहा और एक ये रहा। मॉडल के बाद में ये हेल्पिंग VERB, मॉडल के बाद में ये हेल्पिंग, हैव आया दोनों जगह। मेरे को ये बता दो आप, मेरे को ये बता दो कि ये हैव जो है वो ये वाला है या ये वाला है। और मैंने बिल्कुल इजी वे में टेक्निक बताई है। विल के बाद में जो हैव आया हुआ है वो VERB की फर्स्ट फॉर्म वाला है कि जीरो फॉर्म वाला है। तो मैंने क्या कहा था, इनसे पहले हेल्पिंग VERB लगा दो, जीरो फॉर्म बन जाएगी, और हेल्पिंग VERB को हटा दो, VERB की फर्स्ट फॉर्म बन जाएगी। तो यहाँ पर क्या आया हुआ, विल हेल्पिंग VERB आया कि नहीं, मॉडल आया, तो ये VERB की जीरो फॉर्म, VERB की जीरो फॉर्म। और मैंने यहाँ लिखा था पिछली स्लाइड में कि मॉडल के बाद में VERB की जीरो फॉर्म आएगी, ठीक। दूसरा, हेड के बाद में क्या आना चाहिए, मैंने कहा था, मैंने कहा था कि हैज हैव हेड, यानी हैव तो एक ही आ गया, इस हैव के सारे रूप है, हैज हैव हेड, इनके बाद में क्या आनी चाहिए, VERB की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए। देखते हैं, चेक करते हैं सही है कि गलत है। ये हेड के बाद में बीन थर्ड फॉर्म है, ये हेड के बाद में बीन थर्ड फॉर्म है, और ये हैव के बाद में बीन थर्ड फॉर्म है। तो had been, have been, have been, third form आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये क्या है, बी है, क्या है ये, बी है। ये क्या है, एक बी का रूप है। ये भी बी है, ये भी बी है और ये भी बी है। सुनो ध्यान से, बहुत बड़ी गुत्थी उलझ सुलझ जाएगी। अब बी के बाद में या तो आईएनजी आएगा या थर्ड फॉर्म आएगा, और कुछ नहीं आएगा। अब देखो जरा ये वाक्य सही है क्या, देखो बी के बाद में क्या आ रहा है, VERB की थर्ड फॉर्म, प्लेड। मैंने कहा था प्लेड VERB की सेकंड भी होती है और थर्ड भी होती है, लेकिन सेकंड के पहले क्या होगा, हेल्पिंग VERB नहीं होगी, थर्ड के पहले हेल्पिंग VERB होगा। तो बीन हेल्पिंग VERB है, तो ये क्या हो जाता है, क्या हो जाता है, थर्ड फॉर्म। दूसरा, बीन के बाद में क्या रहा है, टीचिंग, इसमें तो देखने की जरूरत नहीं है, टीचिंग आईएनजी आ रहा है। अब इस बीन के बाद में क्या रहा है, बीइंग, आईएनजी आ रहा है भाई साहब, आईएनजी आ रहा है, तो बी के बाद में आईएनजी आता है तो वाक्य गलत नहीं है, गलत नहीं है। यहाँ तक ये सारी फ्रेज सही है, ये वाला पहला सही है, बी के बाद में आईएनजी आ रहा है, दूसरा सही है, तीसरा सही है, चौथा सही है, पांचवें में ये बच गई एक कहानी।
पांचवें में ये बच गई। अब देखो कट की फॉर्म देखो पहले तो। कट की फर्स्ट फॉर्म होती है कट, सेकंड होती है कट, थर्ड होती है कट, और ये जो आईएनजी वाली होती है कटिंग, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा। और यहां पर कट और कट्स कर दो, ठीक है, है ना। बेस फॉर्म भी इसकी कट होती है, तो सारा cut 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 ही होया हुआ है बताओ, ठीक है। तो इसको कौन सी मानोगे? अब देखो बी आया है, क्या आया है? बी। बी के बाद में क्या आ सकता है? या तो VERB की आईएनजी या थर्ड फॉर्म। तो ये आईएनजी है क्या? नहीं है। बचा क्या? थर्ड फॉर्म। ये कट VERB की थर्ड फॉर्म है, ये कट VERB की क्या है? थर्ड फॉर्म है। इसी तरह से देखेंगे इन सभी वाक्यों में VERB की पहचान तो बिल्कुल क्लियर होगी ना आपकी। VERB में तो कोई दिक्कत नहीं है ना। VERB की फॉर्म पहचानने आ गई, VERB के नाम पहचानने आ गए, वाक्य में VERB का स्ट्रक्चर पहचानना आ गया। कोई भी गूगल पर सर्च करें इंग्लिश सेंटेंसेस, सीधा लिखें, ठीक है, या फिर टेंस एग्जाम्पल्स, कुछ भी लिख दे, बड़े से बड़ा सेंटेंस ले लीजिए, VERB को अंडरलाइन कीजिए, इन्हीं में से मिलेगी आपको, है ना, इन्हीं में से मिलेगी। तो ये सारी भरपूर जानकारियों के लिए आप जो है हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा एप्लीकेशन का, सभी चीज़ें डिटेल जो है आपको जो मिलने वाली है, है ना। और आपने करना कुछ नहीं है, बस ज्वाइन करें और सीखिए और सफल होइए अच्छे से। टेस्ट सीरीज भी शुरू होगी, टेस्ट सीरीज भी विद इन ए फ्यू डेज जो है आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी। बट आपको क्यूरियस रहना है, जागरूक रहना है आपकी सफलता के लिए, आपके आने वाले सुनहरे समय के लिए। अगर आप मेहनत कर रहे हो और सही तरीके से कर रहे हो, अगर आप मेहनत कर रहे हो और बिल्कुल, है ना, शाबाशी वाली मेहनत कर रहे हो, तो सफलता नहीं रोक सकती आपको। सफलता आपके चरणों में आए ही आएगी, आपके कदम चूमेगी सफलता। ध्यान रखिए हमेशा कि हमारा एक पॉजिटिव पॉइंट, एक पॉजिटिव पॉइंट हमारे पूरे जीवन को सुनहरा बना सकता है, और एक हमारा नेगेटिव पॉइंट हमारे पूरे जीवन को जो है वो विपदाओं में डाल देगा, परेशानियों में डाल देगा। सो टेक केयर, ख्याल रखें अपना, बहुत अच्छे से पढ़ें, स्वस्थ रहें और सफलता का इंतजार न करना पड़े आगे, और इसके लिए खूब सारी मेहनत करें। हमारा साथ बिल्कुल रहेगा। आपकी परेशानियां जो है, आपके डाउट्स जो है वो मैं समय समय पर सोल्व करता रहूँगा। मिलते हैं क्लासेस में, सारी क्लासेस लाइव है, LDC है, रीट है, 2nd ग्रेड है, 3rd ग्रेड है, 1st ग्रेड है, सारी चीज़ें लाइव चल रही है, बस आपको ज्वाइन करना है। You are always welcome. धन्यवाद।